Hello friends, good morning. आज का हमारा टॉपिक है home management का तीसरा टॉपिक है decision making, निर्णय प्रक्रिया क्या होती है। आज हम इसके बारे में पूरे डिटेल से पढ़ेंगे। डिसीजन क्या होता है, ये कब लिया जाता है, इसके क्या प्रकार हैं, सब जानेंगे डिटेल से आज हम। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। अपना टॉपिक क्या है, आज हमारा टॉपिक है decision making या निर्णय प्रक्रिया। डिसीज़न क्या होता है, पहले हम इसके बारे में बात करेंगे कि डिसीज़न होता क्या है और कब लिया जाता है। जब हमारे सामने कोई भी समस्या आ जाती है, कोई भी समस्या हो, उसके समाधान करने के लिए हम सलूशन ढूंढते हैं। तो जब हमारे सामने समस्या आती है और हम उसका समाधान ढूंढते हैं, तब हमारे पास ढेर सारे ऑप्शन होते हैं। समस्या का समाधान करने के लिए हमारे सामने ढेर सारे ऑप्शन होते हैं, ढेर सारे विकल्प होते हैं। उन विकल्पों में जो ढेर सारे विकल्प होते हैं, उन विकल्पों में सबसे अच्छा, सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इम्पोर्टेंट विकल्प चुनना ही क्या होता है, decision making होता है या निर्णय प्रक्रिया होती है। जो मैनेजर या जो गृहिणी अच्छे डिसीजन, अच्छा अच्छा विकल्प चुनते हैं, अच्छा ऑप्शन चुन लेते हैं जो उनके लिए लाभदायक होता है, बेनिफिशियल होता है उनके लिए, तो उनमें यह देखा जाता है कि उनमें डिसीज़न लेने की क्षमता अच्छी होती है। और जो नहीं ले पाते हैं, जो अच्छा विकल्प नहीं चुन पाते हैं, उनमें डिसीज़न लेने की क्षमता नहीं होती है। और जो अच्छा विकल्प चुन लेते हैं उनके लिए बेनिफिशियल होता है, वो मैनेजमेंट का काम अच्छी तरह से कर सकते हैं। और जिनमें ये गुण नहीं होता वो मैनेजमेंट का काम अच्छी तरह से नहीं कर सकते। decision making क्या है, कोई भी समस्या का समाधान करने के लिए ढेर सारे ऑप्शन होते हैं, ढेर सारे विकल्प होते हैं। उन विकल्पों में से सबसे अच्छा विकल्प, सबसे सर्वश्रेष्ठ विकल्प, सबसे महत्वपूर्ण विकल्प चुनना ही क्या होता है, decision making होता है। decision making सबको आ गया होगा कि डिसीजन, निर्णय लेना क्या होता है। अब हम जानेंगे कि निर्णय कब लिया जाता है। पिछली कक्षा में हम पढ़े थे, जो पिछला टॉपिक था, जो हमारा पहला फर्स्ट टॉपिक हम पढ़े हैं, जो है home management के स्टेप हैं, तीन स्टेप थे उसमें, आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन है। तो आज हम यहाँ पे केवल प्लानिंग के या आयोजन की बात करते हैं कि आयोजन कब किया जाता है, डिसीज़न लेने से पहले किया जाता है या डिसीज़न लेने के बाद किया जाता है। आयोजन डिसीज़न पे डिपेंड होता है। हम जानते हैं कि हम निर्णय कब लेते हैं, निर्णय कब लेना चाहिए। पहले हम यहाँ पे बात करेंगे आयोजन की। आयोजन आयोजन हम पढ़ चुके हैं। आयोजन में क्या करते हैं हम, कौन सा काम कब करना है, कहाँ करना है, कैसे करना है, किसके द्वारा करना है, उसमें कितना टाइम लगेगा, ये सब फिक्स करते हैं हम आयोजन में। ये सब फिक्स करने से पहले जो काम हम करते हैं वो होता है decision making, निर्णय प्रक्रिया वो होती है। पहले हम निर्णय लेते हैं, फिर हम प्लान करते हैं। बिना निर्णय के प्लान नहीं किया जाता है। आयोजन जो है निर्णय पे, डिसीजन पे डिपेंड होता है। जो प्लानिंग है वो निर्णय पे डिपेंड होता है। पहले हम किसी चीज़ का निर्णय लेते हैं, फिर हम उसका प्लान करते हैं। और प्लान पे क्या करते हैं, प्लान जब हम बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, क्या करना है, क्या करना है, कब करना है, किसे करना है, किस जगह करना है, कितना टाइम लगेगा, ये सब हम फिक्स करते हैं आयोजन में या प्लानिंग में। लेकिन इसको फिक्स करने के पहले या प्लान बनाने से पहले हम डिसीज़न लेते हैं। अब इसका एग्जांपल क्या है कि मान लो कि हमें नेट का एग्ज़ाम है उसको क्वालिफाई करना है, तो हमने ये डिसीज़न ले लिया कि हमें नेट एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है या नेट का एग्ज़ाम देना है, तो इसके लिए हम प्लान बनाएंगे। पहले हमने क्या लिया, डिसीज़न लिया। पहले हमने निर्णय लिया कि हम कोई फॉर्म डालेंगे, उसको फिल करेंगे और उसको क्वालिफाई करेंगे। ये तो हमारा हो गया डिसीज़न। उसके बाद प्लानिंग क्या होता है, आयोजन क्या होता है, फिर हम उसका प्लान करेंगे कि हम कौन सा सब्जेक्ट कितने टाइम तक पढ़ेंगे, हम दिन में कितना घंटा अपने स्टडी पे देंगे, फिर रिवीजन कब करेंगे। ये सब क्या हो गया, आयोजन हो गया। ये सब हो गया प्लान। तो जो आयोजन है, जो प्लानिंग है, वो डिसीजन पर डिपेंड है। बिना आयो, बिना निर्णय के, बिना डिसीजन के हम कोई भी प्लान नहीं कर सकते। और डिसीजन क्या है, जब हमारे सामने कोई भी समस्या आती है उसके समाधान के लिए हमारे सामने ढेर सारे कई विकल्प होते हैं। उन विकल्पों में सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चुनाव करना ही क्या होता है, निर्णय होता है। निर्णय, निर्णय को प्रबंधन का पूरक कहा गया है। निर्णय को क्या कहा गया है, निर्णय को प्रबंधन का पूरक कहा गया है। निर्णय को प्रबंधन का, का पूरक कहा गया है। ये क्वेश्चन भी आया है कि प्रबंधन का पूरक किसे कहा गया है, तो निर्णय को, decision making को ही प्रबंधन का या मैनेजमेंट का या गृह प्रबंधन का पूरक कहा गया है निर्णय को। और इसे ग्रास एवं किंडल ने, यहाँ पर एक रिसर्चर का नाम आता है ग्रास एवं किंडल, इन्होंने निर्णय को क्या कहा है, मैनेजमेंट का या प्रबंधन का, प्रबंधन का हृदय कहा है। निर्णय प्रक्रिया को ग्रास एवं किंडल ने प्रबंधन का हृदय कहा है। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि निर्णय प्रक्रिया को प्रबंधन का क्या कहा गया है। ये भी क्वेश्चन आया है कि निर्णय प्रक्रिया को प्रबंधन का क्या कहा गया है, तो निर्णय प्रक्रिया को प्रबंधन का हृदय कहा है। और इसे कहा किसने है, तो ग्रास एवं किंडल ने इसे कहा है। निर्णय प्रक्रिया को प्रबंधन का हृदय कहा गया है।
निर्णय व्यवस्थापन पर निर्भर होता है। निर्णय क्या होता है? व्यवस्थापन पर निर्भर होता है। प्रबंधन का मुख्य बिंदु क्या है? प्रबंधन का मुख्य बिंदु निर्णय होता है। प्रबंधन का मुख्य बिंदु या मैनेजमेंट का मुख्य बिंदु क्या है? निर्णय है। निर्णय को home management का या प्रबंधन का या मैनेजमेंट का क्या कहा गया है? हार्ट कहा गया है या हृदय कहा गया। और इसे कहा कि किसने है? तो ग्राहम किंडल ने कहा है। हम इतना समझ लिए कि निर्णय होता क्या है, decision making क्या है, ये कब किया जाता है, तो ये आयोजन या प्लान बनाने के पहले किया जाता है। निर्णय जो प्लान जो है वो निर्णय या डिसीजन पर डिपेंड है। प्रबंधन का निर्णय जो है प्रबंधन का मुख्य बिंदु है। इतना हम समझ लिए। अब हम आ जाते हैं निर्णय प्रक्रिया के जो decision making का है उसके चरण के बारे में, उसके स्टेप के बारे में देखते हैं कि इसके कितने स्टेप हैं। निर्णय प्रक्रिया के स्टेप, निर्णय प्रक्रिया के चरण, इसके कितने चरण? पहले समस्या को परिभाषित करना, परिभाषित करना। दूसरा क्या है? विकल्पों की खोज करना, खोज करना। तीसरा है विकल्पों पर, विकल्पों पर विचार एवं विमर्श करना। चौथा है उपर्युक्त विकल्प का, का चुनाव करना। और पांचवा है निर्णय को, निर्णय को क्रियान्वित करना। अब हम देखेंगे कि decision making के कितने स्टेप होते हैं, कितने चरण हैं। decision making के पांच स्टेप हैं।
decision making के कितने स्टेप हैं? decision making के पाँच स्टेप या पाँच चरण हैं। decision making जो नेट का जो एग्ज़ाम होता है उसमें स्टेप लगाने के लिए ढेर सारे क्वेश्चन आते हैं और स्टेप जो है ये जो स्टेप वाला क्वेश्चन होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर ये समझ में आ जाए हमरे तो बहुत ही, हमारे समझ में अगर ये आ जाए तो बहुत ही इजी होता है। बस इसको माइंड में बिठाने की ज़रूरत है। हम देखते हैं कि निर्णय प्रक्रिया के कितने चरण हैं। निर्णय प्रक्रिया के पांच चरण हैं। पहला क्या है? समस्या को परिभाषित करना। दूसरा है विकल्पों की खोज करना। तीसरा है विकल्पों पर विचार एवं विमर्श करना। चौथा है उपर्युक्त विकल्प का चुनाव करना और पांचवा है क्रियान्वयन करना, परिणामों को या जो हम विकल्पों का चुनाव किए हैं उसका क्रियान्वयन करना, निर्णय को क्रियान्वित करना, ये पांचवा है। अब हम इसको डिटेल में समझते हैं कि इसका क्या मतलब होता है, इसको कहाँ पर लागू किया गया। तो पहला क्या है? समस्या को परिभाषित करना। मैंने पहले ही बता दिया कि जब तक हमारे सामने कोई समस्या नहीं होगी तब तक हम डिसीज़न ले ही नहीं सकते। हमारे सामने जब कोई समस्या आएगी, जब हम कुछ सम, कुछ डिसीज़न लेंगे तो हमारे सामने समस्या आएगी, या हमारे सामने जब कुछ समस्या, कुछ ऐसी परिस्थिति आ जाती है तब हमें डिसीज़न लेना पड़ता है। क्या है? समस्या को परिभाषित करना। पहले हम अपनी समस्या को परिभाषित करेंगे कि हमारे पास एक्चुअली में क्या प्रॉब्लम है। इसके लिए सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है, अगर कोई कैंसर का मरीज़ है या कोई टीबी का मरीज़ है, डॉक्टर के पास उसको हम ले गए, लेकिन डॉक्टर नो डॉक्टर ने जो मरीज़, जो उसके अंदर रोग है, डिजीज़ है, उसको नहीं पकड़ पाए, उसको दूसरे रो, रोग की दवा खिलाते हैं, तो उससे क्या होगा? उससे वो ठीक नहीं होगा। पहले डॉक्टर उसके एक्चुअली में उसे क्या रियल में उसे कौन सी बीमारी हुई है उसको पहले उनको देखना पड़ेगा कि उसे क्या हुआ है। अगर जो उसको जो बीमारी हुई है उस बीमारी की दवा खिलाएंगे तो वो ठीक होगा। तो यहाँ पे इस यही मतलब होता है कि जो हमारे पास प्रॉब्लम है, हमारे पास एक्चुअली में क्या प्रॉब्लम है, पहले हम अपने प्रॉब्लम को डिफ़ाइन करेंगे। तो पहले हमारे पास प्रॉब्लम क्या है इसको हम समझेंगे। जो जब हमारे पास हम अपने प्रॉब्लम को समझ लेंगे कि हमारे पास यही प्रॉब्लम है तब हम उसका निर्णय कर सकते हैं। इसी तरह अगर डॉक्टर के पास कैंसर के मरीज़ को ले गए, उसे टीबी की दवा खिलाएं तो कभी ठीक नहीं होगा। यहाँ पे पहले उनको उसे देखना पड़ेगा कि इसे रोग क्या हुआ है। इसी तरह से होता है समस्या, हमारे पास क्या समस्या है पहले हमें उसे परिभाषित करना पड़ता है। दूसरा क्या है? विकल्पों की खोज करना। ये विकल्पों की खोज करने से क्या मतलब है? जब हमारे पास कोई समस्या आएगी तभी हम उसका समाधान ढूंढेंगे, और जब हम समाधान ढूंढेंगे तो हमारे सामने ढेर सारे विकल्प होंगे। तो ढेर सारे जो विकल्प होंगे वही क्या है? विकल्पों की खोज करना। जो ढेर सारे विकल्प हमारे सामने आएंगे, जब हमारे पास समस्या आएगी तो हम समस्या का समाधान करेंगे। समाधान करने से पहले ढेर सारे विकल्प को इकट्ठा करें कि हम ऐसे काम करेंगे तो हमारे लिए अच्छा होगा या ऐसा करें तो अच्छा होगा। तो वो जो ढेर सारे विकल्प हम कलेक्ट करते हैं, इकट्ठा करके रखते हैं, वो क्या हो गया? विकल्प। फॉर एग्जांपल मान लो कि कोई गृहिणी है, वो दुकान पर गई है वॉशिंग मशीन ख़रीदने, लेकिन उसे वॉशिंग मशीन के क्वालिटी के बारे में कुछ भी नहीं पता है कि कौन सा अच्छा होता है, कौन सा कैसा होता है। तो दुकानदार जो है उसके सामने ढेर सारी वैरायटी की वॉशिंग मशीन ला के रख देगा। अब जब उसे कुछ पता नहीं है उसके बारे में, यहाँ पे जो ढेर सारी वैरायटी के, जो ढेर सारे क्वालिटी के वॉशिंग मशीन लाकर रख दिया गया है, ये क्या हो गया है, विकल्प। अब जब उस गृहिणी को, जब हाउस वाइफ को पता रहेगा कि इसमें से सबसे बेस्ट, सबसे अच्छा कौन सा है, तभी वो चुन पाएगी, नहीं पता रहेगा तो नहीं चुन पाएगी। तो यहाँ पे ढेर ढेर सारे वैरायटी के, ढेर सारे क्वालिटी के सामान रखना क्या हो गया है, एक तरीके का विकल्प हो गया है। अब क्या है, विकल्पों पर विचार और विमर्श करना। जब उसे उस चीज़ के बारे में नॉलेज ही नहीं है तो वो लोगों, वो उससे उसी से पूछेगी, सो दुकानदार से पूछेगी या जो उससे रिलेटिव होंगे उनसे वो पूछेगी, उनसे पहले उन विकल्पों पर जो जो सा, उसके सामने ढेर सारी क्वालिटी की सामान रखी गई है उनके बारे में वो अपने रिलेटिव से पूछेगी, तब जाके वो क्या करेगी, एक अच्छे विकल्प का चुनाव करेगी, एक अच्छी वॉशिंग मशीन का वो चुनाव कर पाएगी। तो यहाँ पे क्या है, विकल्पों पर विचार एवं विमर्श करना, जो ढेर सारी क्वालिटी के सामान रखा गया उस पर विचार विमर्श करना ही क्या हो गया है, विकल्पों पर विचार एवं विमर्श करना। अब चौथा आता है क्या है, उपयुक्त विकल्प का चुनाव करना। जब वो सबसे समझ लेगी, विचार विमर्श कर लेगी, जब उसको सबसे अच्छा जो लगेगा उसके उसके बजट के हिसाब से होगा, सब चीज़ से मतलब उसे उसके पास जितने भी बजट हैं या जो भी है सब उसके हिसाब से होगा, तो वो जो जो उसके लिए सबसे परफेक्ट विकल्प होगा उसका चुनाव करेगी वो। अब क्या हो गया, निर्णय को क्रियान्वित करना। सबसे अच्छे या परफेक्ट विकल्प का चुनाव करना ही decision making नहीं होता है। डिसीज़न लेने के बाद, आयोजन करने के बाद हमें वो करना भी पड़ता है। मान लो कि अच्छे विकल्प का चुनाव कर लिए, तो अच्छे विकल्प का चुनाव करने का मतलब हम डिसीज़न ले लिए, बिल्कुल भी नहीं। जब हम अच्छे विकल्प का चुनाव कर लिए, अब उसको उसको करना भी पड़ेगा, उसके लिए जो एफर्ट लगाना है हमें वो भी लगाना पड़ेगा। मान लो कि अभी हमने जो टाइम टेबल बनाते हैं हम स्टडी करने के लिए, बस टाइम टेबल बना के रख देने से ही हम परीक्षा को पास नहीं कर लेते, एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर लेते। उसके लिए हमें उतनी मेहनत भी करनी पड़ती, उतना एफर्ट भी लगाना पड़ता है, उसी तरीके से हमें पढ़ाई भी करनी पड़ती है। तो ये क्या हुआ, अच्छे विकल्प का चुनाव करो, लेकिन उसके साथ उसके साथ कार्य भी करना पड़ेगा। तब क्या होगा, तब decision making हमारा पूरा संपन्न होगा। इसी तरह से जो गृहिणी अच्छे वॉशिंग मशीन का चुनाव तो कर लिए, लेकिन अगर वो उसको चलाना ही नहीं जानती होगी तो उसका decision making अच्छा थोड़ी ना होगा। अगर वो उसके बारे में पूरी नॉलेज होगी, उसको अच्छे से वो चला भी लेगी, अच्छे से उसमें कपड़े की धुलाई भी कर लेगी, तो क्या होगा उसके लिए, ये डिसीज़न लेना परफेक्ट होगा।
तो decision making सबके समझ में आ गया, मैं भी सबके समझ में आ गया होगा ये कि निर्णय प्रक्रिया के जो चार स्टेप हैं। पहला है समस्याओं को परिभाषित करना, दूसरा है विकल्पों का चुनाव करना, तीसरा है जो विकल्प हैं उस पर विचार और विमर्श करना, चौथा है सबसे अच्छे सबसे परफेक्ट विकल्प का चुनाव करना और पांचवा है जो निर्णय लिए हैं उसको क्रियान्वित करना। ये हो गया हमारा निर्णय प्रक्रिया या डिसीजन में decision making के स्टेप। अब हम देखेंगे decision making के कितने टाइप होते हैं, इसके प्रकार के बारे में जानेंगे। Decision making के प्रकार, निर्णय प्रक्रिया के के प्रकार, ये कितने प्रकार के होते हैं हम इसके बारे में बात करेंगे। पहला होता है व्यक्तिगत, इंडिविजुअल डिसीजन, दूसरा होता है सामूहिक, सामूहिक निर्णय, ग्रुप डिसीजन। Decision making के दो टाइप है, जो मेन है वो दो प्रकार के होते हैं डिसीजन मेकिंग। पहला होता है व्यक्तिगत इंडिविजुअल decision making होता है, दूसरा होता है सामूहिक या ग्रुप decision making होता है। जो व्यक्तिगत होता है वो खुद के जो जो भी पर्सन होता है उसकी पर्सनल जो डिसीज़न होती है वो खुद के बारे में केवल व्यक्तिगत या पर्सनल चीज़ों के बारे में या अपने बारे में सिर्फ सोचकर जो डिसीज़न लिया जाता है वो क्या होता है व्यक्तिगत। इसमें केवल एक पर्सन है, एक कोई भी हो या गृहिणी हो, पर्सन हो, कोई भी हो, यहाँ पर वो खुद के लाभ के लिए या खुद के करने के लिए जो डिसीज़न लेती है वो क्या होता है व्यक्तिगत या इंडिविजुअल decision making होता है। ये ये क्या होता है, ये बहुत ही आसान होता है। इसमें केवल खुद का ध्यान देखा जाता है, खुद के लाभ के बारे में सोचा जाता है और ये डिसीज़न जो होता है ये जल्दी क्रियान्वित भी हो जाता है, इसको करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसकी विशेषता क्या है व्यक्तिगत की, ये व्यक्तिगत हित के बारे में ध्यान दिया जाता है। व्यक्तिगत हित, ये क्या होता है, आसान होता है, ये जल्दी हो जाता है, व्यक्तिगत decision making क्या होता है? जो व्यक्तिगत, जो खुद के हित के बारे में, जो खुद के लाभ के बारे में, केवल खुद के लाभ के लिए जो डिसीजन लिया जाता है वो क्या होता है? व्यक्तिगत decision making होता है। ये क्या होता है? बहुत ही आसान होता है, खुद के लाभ के बारे में ध्यान देकर बनाया जाता है और बहुत ही जल्दी हो जाता है। जाहिर सी बात है, जब खुद की, केवल खुद के लिए कोई चीज़ करना होता है तो वो बहुत जल्दी हो जाएगा, ये होता है। और इसके एग्जाम्पल क्या है? मान लो कि मैंने, मैं खुद के लिए मैं खुद के लिए ही अपना पर्सनल डिसीज़न लेती हूँ कि मुझे कितने बजे उठना है, कितने बजे खाना खाना है, कितने बजे सोना है, फिर कितना टाइम पर पढ़ना है, फिर क्या-क्या करना है। जो खुद के जो प्र, जो पर्सनल चीज़ें हैं उसको जो, जो डिसीज़न लिया जाता है वही होता है व्यक्तिगत decision making. इसमें खुद के हित का ध्यान दिया जाता है। सबको समझ में आ गया होगी, होगा कि व्यक्तिगत जो पर्सनल होता है वो क्या होता है डिसीज़न। तो ये केवल हित अपने, अपने खुद के लाभ के लिए किया जाता है। जो हम डेली करते हैं वही क्या है हमारा व्यक्तिगत हित के लिए या खुद के लाभ के लिए होता है। सामूहिक निर्णय क्या होता है? सामूहिक निर्णय में टाइम लगता है या केवल अकेले इंसान से नहीं होता, फैमिली में जितने मेंबर होते हैं सबसे राय लेके फिर डिसीज़न लिया जाता है। इसमें जो डिसीज़न लेते हैं वो कोई लंबा डिसीज़न होता है, बहुत बड़ा डिसीज़न होता है और इसको करने में भी काफ़ी टाइम लगता है। इसको करने में कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं। इसके क्या है, ये क्या है, समूह को हित में समूह सामूहिक हित देखा जाता है, सामूहिक हित। इसमें टाइम लगता है, इसमें समय लगता है, क्रियान्वयन कठिन होता है और लेकिन इसको क्या माना जाता है, सबसे बेस्ट decision making, जो सबसे गुड, गुड decision making है, जो सबसे अच्छा decision making है वो क्या है, सामूहिक, सामूहिक decision making या ग्रुप decision making. इसमें कौन सा निर्णय लिया जाता है? मान लो कहीं पर घर बनवाना है या किसी लड़के की शादी करनी है, हाई एजुकेशन दिलाना है, तो उसमें क्या होगा, फैमिली में जितने मेंबर होंगे वो सब बैठकर विचार विमर्श करके डिसीज़न लेंगे कि हमें क्या करना चाहिए, कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। ये जो डिसीज़न सामूहिक निर्णय, इसमें समूह के मतलब फैमिली में जितने मेंबर होते हैं सबके हित को ध्यान में रखकर ये डिसीज़न लिया गया है, जिसे कहा जाता है ग्रुप डिसीज़न। इसके एग्जाम्पल क्या है, कोई कहीं पर प्लॉट लेना है, घर बनवाना है, गाड़ी लेनी है, बच्चों को हाई एजुकेशन करवाना है, किसी की शादी करनी है, ये सब क्या हो गया, सामूहिक निर्णय। पूरे फैमिली मेम्बर मिलकर जो डिसीजन लेते हैं वो होता है सामूहिक डिसीजन। ये सबको समझ में आ गया होगा कि डिसीजन कितने प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के होते हैं, व्यक्तिगत इंडिविजुअल decision making, सामूहिक ग्रुप decision making होता है। जो व्यक्तिगत होता है वो आसान होता है, खुद के हित को ध्यान में रखकर किया जाता है। जो सामूहिक होता है वो परिवार में जितने मेंबर हैं, समूह में जितने मेंबर हैं, सबके हित को ध्यान में रखकर किया जाता है।
अब हम देखते हैं कि और इसके और अन्य टाइप भी हैं decision making के, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। अन्य प्रकार, इसमें क्या आता है? नैतिक या आधारभूत, नैतिक या आधारभूत, रूटीन्स एंड बेसिक, बेसिक ये पहला है। दूसरा क्या है इसमें? आपातकालीन। और तीसरा है, तीसरा होता है कार्यात्मक या अकार्यात्मक, कार्यात्मक, अकार्यात्मक, अकार्यात्मक, programmed and programmed and non programmed. Decision making के अन्य प्रकार भी हैं, इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं कि इसके अन्य प्रकार क्या हैं। तो ये तीन अन्य प्रकार का और होता है, नैतिक और आधारभूत, रूटीन एंड बेसिक होता है, दूसरा है आपातकालीन और तीसरा है कार्यात्मक या अकार्यात्मक, प्रोग्राम्ड या नॉन प्रोग्राम्ड होता है। नैतिक या आधारभूत क्या होता है, रूटीन एंड बेसिक क्या होता है, जो हम डेली में करते हैं। मान लो कोई भी हो, कोई पर्सन हो या कोई गृहिणी भी हो, उस, उसकी ये आदत है कि वो डेली डेली सुबह उठ के पढ़ती है, एक घंटे दो घंटे जितने भी उसके पास टाइम होते हैं, तो ये क्या है उसका रूटीन से उसकी आदत हो गई है, बिना पढ़े अब उससे रहा नहीं जाएगा। सुबह उठ के कोई चाय पीता है सुबह उठ के, तो उसकी क्या हो गई, ये आदत हो गई। बेसिक है जो आधारभूत डेली हम यूज करते हैं, जो हमारी आदत हो गई है, हमारे हैबिट में है, उसी को क्या कहते हैं, नैतिक या आधारभूत। हम डेली करते हैं और वो हमारे बिहेवियर में भी है, वह हमारे व्यवहार में है या वह हमारे आदत, वो हमारी आदत सी बन गई है। सुबह उठ के पढ़ना या सुबह उठ के घूमना, चाय पीना, जिसको जो पसंद हो वो होती है नैतिक या आधारभूत। आपातकालीन क्या होती है? आपातकालीन decision making वो decision making होता है जिसके बारे में हम कभी सोचे नहीं रहते, हम कभी कल्पना नहीं कर किए रहते, वो सडन आ जाता है हमारे सामने, वो क्या होता है, आपातकालीन होता है।
मान लो कि एक फैमिली है, उसमें एक बच्चा बच्चा है, उसके माँ बाप जो उसके पेरेंट्स हैं, उन्होंने इतना, उन्होंने ये सपना देखा था उसके लिए कि हमारा बेबी बड़ा होके डॉक्टर बनेगा और वो उसके लिए छोटे, जब वो छोटा था, जब वो बच्चा था तभी से ढेर पैसे, थोड़े थोड़े पैसे जमा कर रहे थे। अब वो कॉलेज पढ़ने लायक हो गया या कॉलेज में जाने लायक हो गया है, तभी क्या होता है, अचानक उसका एक्सीडेंट हो जाता है। तो जो पैसे उन्होंने रखे हैं उसकी एजुकेशन के लिए, उसके हाई एजुकेशन के लिए, अब वो क्या करेंगे कि उस, वो जो पैसा रखे हैं वो वो उसके दवाई में या उसके दवा में वो लगा देंगे। ये क्या हो गया, आपातकालीन, जिसके बारे में हम बिल्कुल भी कल्पना नहीं किए रहते कि अचानक से ये हमारे सामने आएगा, जो हम डिसीज़न, जो हम अपना उद्देश्य बनाए हैं वो हम तोड़ देंगे। ये हम कभी सोच नहीं पाते हैं, सोचे ही नहीं रहते, ये अचानक से हमारे सामने आता है। तो ये क्या होता है, आपातकालीन होता है। अब आ गया कार्यात्मक या अकार्यात्मक, ये तीसरा है। कार्यात्मक में क्या होता है, इसमें सारी चीज़ें फिक्स होती हैं, हमें क्या, ये प्रोग्राम्ड होता है, इसमें सारी चीज़ें फिक्स होती हैं, कब करना है, कहाँ करना है, कैसे करना है, किसके द्वारा करना है, ये कितना टाइम लगेगा, ये इसमें सारी चीज़ें फिक्स होती हैं। जैसे इसके एग्जांपल में क्या हो गया, जैसे हमारे त्यौहार हो गए, त्यौहार हो गया, हमारा परीक्षा हो गया, और क्या हो गया, कोर्ट का कोई काम हो गया, ये सब क्या होते हैं, प्रोग्राम्ड में आते हैं। इसमें सारी चीज़ें फिक्स होती हैं, हमें पहले से पता रहती हैं हमें क्या करना है, कब करना है, कहाँ करना है, कहाँ जाना है, ये सारी चीज़ें। जैसे हमारा त्यौहार, जब त्यौहार, जो हमारे त्यौहार हैं वो हमें पहले से पता रहते हैं कि कब आने वाले हैं, किस मंथ में है, कितनी तारीख को है, ये सब होता है प्रोग्राम्ड या कार्यात्मक। अकार्यात्मक होता है क्या है, जो इसका अपोजिट होता है, इसका अपोजिट ही होता है अकार्यात्मक या अनन प्रोग्राम। इसमें कोई कुछ भी फिक्स नहीं रहता है सब। तो ये तीन अन्य प्रकार हैं, नैतिक एवं आधारभूत हो गए, आपातकालीन हो गए, कार्यात्मक एवं नन कार्यात्मक अकार्यात्मक हो गए। क्या होते हैं, बेसिक एवं आधारभूत, जो हमारे रूटीन्स में है, जो हमारे हैबिट में है, जो हमारे बिहेवियर में है, वो क्या हो गया, नैतिक एवं आधारभूत। आपातकालीन, जिसके बारे में हम कल्पना नहीं किए रहते, अचानक से सडन से वो हमारे सामने आ जाता है। कार्यात्मक एवं अकार्यात्मक, कार्यात्मक वह होता है जिसमें सारी चीज़ें फिक्स रहती हैं, अकार्यात्मक में कुछ भी फिक्स नहीं रहता, इसका अपोजिट होता है। कार्यात्मक का अपोजिट अकार्यात्मक होता है। इतना हम समझ गए। अब हम आगे पढ़ते हैं, इसके प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं। डिसीजन को प्रभावित करने वाले कारक के बारे में हम पढ़ेंगे। अब प्रभावित करने वाले करने वाले कारक। डिसीजन को क्या-क्या प्रभावित करते हैं? निर्णायक का विचार, ये पहला है। दूसरा क्या है? संस्कृति एवं महत्वाकांक्षा। संस्कृत एवं महत्वाकांक्षा, पारिवारिक विशेषताएं, स्थायी प्रकृति। इसको जो decision making है इसको प्रभावित करने वाले, इफेक्टेड करने वाले ढेर सारे कारक हैं, लेकिन हम कुछ मेन कारक के बारे में ही बात करेंगे। इसके मेन कारक क्या हैं? तो क्या क्या है? निर्णायक का विचार है पहला, दूसरा है संस्कृति एवं महत्वाकांक्षा, तीसरा है पारिवारिक विशेषताएं या परिवार के साधन साधन, और चौथा है स्थायी प्रकृति। अब पहले के बारे में बात करते हैं, निर्णायक का विचार क्या होता है। जो हमारे घर में क्या होते हैं, मुखिया होते हैं, लीडर होते हैं, जो गार्जियन होते हैं, उनका वो जैसे डिसीज़न लेते हैं, उनका माइंड जैसा रहता है, उनकी विचारधारा जैसे रहती है, वो बच्चों पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। अगर अच्छे माइंड के होंगे तो अच्छी विचारधाराएँ होंगी तो उनके फैमिली के लोग अच्छे अच्छे विचारधारा के लोग भी बनेंगे। लेकिन अगर नैरो माइंड के वही होंगे, छोटे विचार वाले, छोटी सोच वाले होंगे, तो क्या करेंगे, ऐसे उनकी फैमिली को, अपने जो फैमिली में जो बच्चे हैं उन पे भी उसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। जो अच्छे विचार के होंगे उसका भी इफ़ेक्ट पड़ेगा, अगर अच्छे विचार के नहीं होंगे तो उसका भी इफ़ेक्ट पड़ेगा बच्चों पर। निर्णायक का विचार, निर्णायक का विचार जैसा होगा उसकी फैमिली का विकास या उसके, उसकी फैमिली पर वैसा ही इफ़ेक्ट पड़ेगा। संस्कृति एवं महत्वाकांक्षा, जहाँ की जैसी संस्कृति होगी वैसे ही वहाँ के लोग करेंगे। मान लो कहीं की संस्कृति ये है कि वहाँ पे बाल विवाह को अच्छा माना जाता है, तो वहाँ के लोग उनकी संस्कृति है भाई वो चेंज नहीं करेंगे, तो क्या करेंगे, वो उनकी संस्कृति है वो उसको ही फॉलो करेंगे, वहाँ पे वो चेंज नहीं हो सकते। ये संस्कृति अब उनकी महत्वाकांक्षा है, वो अपनी संस्कृति को चेंज नहीं कर सकते। पारिवारिक विशेषताएं या साधन, पारिवारिक साधन जो होते हैं वो भी decision making को बहुत ही इफेक्टेड करते हैं, बहुत ही प्रभावित करते हैं। जिस फैमिली में जो रिच फैमिली होती है वो बड़े-बड़े डिसीज़न फटाक से ले लेते हैं, उनको किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं होती, उनको कब जाना है, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या शॉपिंग करनी है, ये सब क्या होता है, जिसके पास जैसे साधन रहते हैं, जिस परिवार के पास जितने साधन रहते हैं उसी तरह से उस पर उसके फैमिली मेम्बर पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है और उसके decision making पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है। वहीं पर जो अभी गरीब फैमिली है, जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं है, वो अगर कोई भी डिसीज़न लेंगे।
तो क्या करें, उनके पारिवारिक साधन उतने नहीं हैं, इसलिए उनका जो वहाँ पे निर्णय, जो decision making है वो भी प्रभावित होगा। मान लो कि कोई रिच फैमिली है, उन्होंने अपने बच्चे को कोई अच्छा, उनका फ्यूचर अच्छा देखा है, तो वो वहाँ पे उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहे जितना पैसा लगे, चाहे जहाँ पढ़ाना हो, कुछ भी करना हो, वो फटाक से कर लेंगे। लेकिन वहीं पर जो गरीब फैमिली है वो कितने, कितना भी बड़ा सपना देख ले अपने बच्चों को आगे बढ़ाने का, लेकिन उनके पास उतने पैसे ही नहीं है, तो वो क्या करेंगे, वहाँ पर अपना डिसीज़न वो चेंज करेंगे, क्योंकि वो इतना नहीं कर सकते। सपना भले देख लें वो, लेकिन उसको पूरा करने में पैसे लगते हैं। जब उनके पास पैसे नहीं होंगे तो वो कहाँ से करेंगे, तो वहीं पर उनका माइंड चेंज हो जाता है, उनका डिसीज़न भी चेंज हो जाता है। तो पारिवारिक साधन या संसाधन पर भी जो इफ़, जो decision making है वो प्रभावित होती है। स्थायी प्रकृति डिसीज़न, स्थायी प्रकृति, जो हमारा डिसीज़न है, जो decision making है उसकी प्रकृति स्थायी होती है। ये स्थायी प्रकृति कैसे होती है, हम इसको देख लेते हैं। मान लो कि हमने कोई प्लॉट लिया है, आ, कोई प्लाट लेना है हमें, तो उसको हम दस बार देखें, पंद्रह बार देखें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता जब तक कि हम फाइनल डिसीज़न ना लें, जब तक कि हम उसको ख़रीद ना लें, तब तक हमारे जो डिसीज़न है उस पर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। लेकिन जब हम उसको ख़रीद लेते हैं, उस प्लॉट को ख़रीद लेते हैं, तब क्या होता है, तब अगर हमें डिसीज़न चेंज करना पड़े तो हमारे श्रम, समय और धन तीनों की हानि होती है। अब हम मान लो कि हमने प्लॉट ख़रीद लिया, बहुत बार देखा हमने, हर चीज़ चेक किया, हर चीज़ उसके आस पड़ोस में देखा, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल सब कुछ देखा हमने, सब कुछ फाइनल होने के बाद हमने डिसीज़न लिया। लेकिन छः मंथ बाद या तीन मंथ बाद क्या होता है कि हमारा माइंड एकदम से चेंज हो जाता है। फिर जब हम वहाँ जाते हैं देखने तो हमें कुछ कुछ कमियाँ नज़र आती है, तो हम अब उसको चेंज करना चाहते हैं, लेकिन अब हम प्लॉट को जल्दी चेंज नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो क्या होगा, हमारे समय, श्रम और धन की हानि होगी। तो क्या होता है, इसलिए स्थायी प्रकृति होता है। मान लो किसी लड़की की शादी ढूंढते, जब तक शादी, जब तक रिश्ता ढूंढा जाता है तब तक को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ भी नहीं होता। लेकिन जैसे ही शादी फिक्स हुई, इंगेजमेंट हुआ, अब अगर शादी तोड़नी पड़ती है तो क्या होता है वहाँ पे, किसी लड़की का रिश्ता फिक्स हो गया, इंगेजमेंट भी हो गई, लेकिन अब वो कुछ प्रॉब्लम दिख गई लड़के में या लड़की में और रिश्ता अब तोड़ना है, तो क्या होगा, वहाँ पे फ़र्क पड़ता है, समय, श्रम और धन की हानि होती है। इसलिए क्या है, स्थायी प्रकृति है। decision making क्या होता है, एक स्थायी प्रकृति है, इसकी प्रकृति स्थायी होती है। इसको भी नोट करने की ज़रूरत है। क्या है, decision making, decision making का जो नेचर है वो क्या होता है, स्थायी है या परमानेंट है।
स्थायी होता है। decision making की प्रकृति स्थायी होती है। अब हम एक चीज़ के, इतना तो सबको समझ में आ गया होगा कि प्रभावित करने वाले कारक ढेर सारे कारक हैं, लेकिन मैंने मेन मेन कारक को लिया है। इसमें क्या क्या प्रभावित करते हैं? निर्णायक का विचार, जिस घर के गार्जियन का, जिस घर के जो निर्णय लेने वाले होंगे या जो निर्णय लेता है उसका जैसा माइंड होगा, उसकी जैसी सोच होगी वैसे उसका डिसीजन होगा, और जो उसका डिसीजन होगा तो उसके फैमिली मेम्बर पर भी उसका इफेक्ट पड़ेगा। संस्कृति एवं महत्वाकांक्षा, जैसे जहाँ की संस्कृति होगी वैसे वहाँ के लोगों की विचारधारा होगी और वो वैसे कार्य करेंगे। पारिवारिक विशेषताएँ, पारिवारिक में जो संसाधन है, जो परिवार की विशेषताएं होती हैं वो भी decision making पर बहुत ही प्रभाव डालती हैं। स्थायी प्रकृति, तो डिसीजन की स्थायी प्रकृति जो है वो स्थायी होती है। अब हम यहाँ पे एक चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं जो क्वेश्चन आया है, डेल्फी decision making क्या होता है। ये प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो डेल्फी decision making क्या होता है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। डी डेल्फी decision making, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि डेल्फी decision making क्या होता है। Delphi decision making, Delphi decision making वो डिसीजन होता है जिसमें क्या होता है कि इसमें जो लोग डिसीजन लेते हैं वो, वो उस विषय के विशेषज्ञ होते हैं, उस विषय के स्पेशलिस्ट होते हैं वो जो इसमें डिसीजन लेते हैं। और इसमें क्या होता है कि आमने सामने बैठकर डिसीज़न नहीं लिया जाता। जो डिसीज़न करता होते हैं, जो विषय विशेषज्ञ होते हैं, डिसीज़न लेने वाले होते हैं, वो आमने सामने बैठकर डिसीज़न नहीं लेते हैं। वो, वो पत्र द्वारा, ईमेल द्वारा या मोबाइल फ़ोन द्वारा, मैसेज द्वारा डिसीज़न अपना देते हैं। ये क्या होता है? Delphi decision making. Delphi decision making वो decision making होता है जिसमें विषय के विशेषज्ञ लोग होते हैं, उस विषय के विशेषज्ञ लोग होते हैं, जिस विषय में हमें प्रॉब्लम है, जिस विषय में हमें डिसीज़न लेना, उस विषय के विशेषज्ञ लोग होते हैं। वो आमने सामने नहीं होते हैं, वो टेलीफोन द्वारा या पत्र द्वारा, ईमेल द्वारा या संदेश या मैसेज द्वारा ही डिसीज़न लेते हैं। वो क्या, वो डिसीज़न क्या होता है? डेल्फी decision making होता है। ये सबको समझ में आ गया होगा। आज हमने पढ़ा कि निर्णय क्या होता है, निर्णय प्रक्रिया के प्रकार क्या होते हैं, इसकी विशेषताएं क्या है, डेल्फी decision making क्या होता है। अब मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.